हेलो दोस्तों, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो चलिए हम आज आपके लिए एक छोटी सी रेसिपी लेके आए हैं, बहुत हेल्दी भी है, टेस्टी भी है। घिया की सब्ज़ी हमारे घर में कोई नहीं खाता, हम ही हैं जो थोड़ा बहुत खाते हैं। घिया जब भी हमारे घर में आता है सब्ज़ी से ज़्यादा हलवा बनती है, लेकिन आज हम सोचे चलो आज हम कुछ थोड़ा अलग बनाते हैं, हो सकता है इसी वजह से कोई खा ले। तो यहाँ पर हमने घिए को अच्छी तरह से धो के साफ़ कर लिए थे, छोटे छोटे टुकड़े कर लिए थे, उसे कद्दूकस कर लिए हैं। आप मोटी पतली जैसे चाहें वैसे कर सकते हैं। और कद्दूकस करके हमने एक बर्तन में डाल दिए, उसमें हम डालेंगे थोड़ी सी हल्दी, लाल मिर्च डाले हैं, थोड़ा हमने गरम मसाला डाल दी है, बहुत थोड़े थोड़े डाले हैं, चौथाई चम्मच डाले हैं, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद इसमें नमक डाल देंगे। और आज घिया के कोफ्ते तो बहुत बनाए होंगे, आज मेरे तरीके से बनाइएगा तो बहुत अच्छी बनेगी। इस पर आप धनिया के पत्ते डाल सकते हैं, लेकिन हमने इसमें मेथी के पत्ते डाले, इससे इसका जो कलर होता है बहुत, जो खुशबू होती है बहुत अच्छा आता है, इसका टेस्ट भी थोड़ी अच्छी आती है। और मेथी के पत्ते डालने के बाद हमने मेथी के पत्ते को धो के साफ़ करके बारीक कट कर लिए थे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे तीन से चार चम्मच बेसन डालेंगे, बेसन बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे। जब भी हम कोई कोफ्ते वगैरह बनाते हैं बेसन बहुत ज़्यादा डाल देते हैं तो जो उसके पकौड़े होते हैं बहुत हार्ड हो जाते हैं। जब हम बेसन कम रखेंगे तो पकौड़े बहुत सॉफ्ट बनते हैं, इसीलिए आप बेसन थोड़ा डालिए जितनी की ज़रूरत है। तो देखिए हमने यहाँ पर चार चम्मच ही बेसन डाले हैं और इनको अच्छी तरह से मिला लेंगे सारे को। बेसन ज़्यादा नहीं डालनी है, इनको हल्के हल्के हाथ से मिलाएंगे, बहुत ज़्यादा ज़ोर नहीं लगाएंगे, पानी बिल्कुल नहीं डालिए क्योंकि घिया में आप पानी खुद होता, हमने इसके पानी भी नहीं निकाले हैं। तो देखिए रेस्ट वगैरह कुछ नहीं करानी है, नमक मसाले सब कुछ एक साथ डाल दी हैं, ये आपस में मिलेगी और सॉफ्ट हो जाएगी। तो देखिए मिला के इन्हें रख देते हैं, तब तक हम हाथ धो लेते हैं। देखिए बाइंडिंग अच्छी होने लगी है, तो कोई रेस्ट रुस्ट नहीं करानी है, साथ के साथ बनाएंगे। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। पहले गैस पर तेल रख दिए गर्म होने के लिए और उसके बाद हम इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। आप पकौड़े छोटे बड़े जितना चाहें उस हिसाब से बना सकते हैं। हमने बहुत छोटे भी नहीं बनाए, बहुत बड़े भी नहीं बनाए हैं और सारे ऐसे गोल पकौड़े करके बना देंगे। आप थोड़े चपटे भी बना सकते हैं, जैसे आपको पसंद हो आप उस तरह से बनाइए। तो सारे पकौड़े डाल के ऐसे हमने फ्राई कर लेंगे। तीन से चार मिनट लगेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम करेंगे और इन्हें अच्छी तरह से पकने देंगे। जब नीचे से पक जाएगी तो फिर इसे उलट पलट के सेक लेंगे अच्छी तरह से और उसके बाद इन्हें पका लेंगे। ऐसे ही हमने जितने भी बनाए थे सारे पकौड़े बना लेंगे। आप इसको चाय के साथ भी खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगती है। क्योंकि हम पकौड़े के सारे मसाले डाले हैं इसमें, नमक मिर्च वगैरह, तो आप इसे चटनी के साथ चाय के साथ भी खा सकते हैं। तो हमने दो चार पीस बचा लिए थे चाय के साथ खाने के लिए और बाकी की हमने सब्ज़ी बनाई। तो देखिए एक तरफ से सिक गई है और दूसरी तरफ से भी हम उलट पलट के ऐसे ही सारे सेक लेंगे और जितने बनाए थे सबको बारी बारी से फ्राई करके सारे निकाल लेंगे।
तो बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगा था, सर्दियों का मौसम है। सर्दियों में थोड़ी चटपटी चीज़ें ज़्यादा पसंद आती हैं। तो आज हम घिया के कोफ्ते बना रहे हैं। तो इसी तरह से आप भी इस तरह से बनाइए, आपके साथ वीडियो शेयर कर रहे हैं। तो देखिए सारे पकौड़े फ्राई हो चुके हैं, सारे को निकाल लेंगे। और उसी कढ़ाई में तेल ज़्यादा था, तेल हम कम कर दिए हैं। आधा चम्मच जीरा डालेंगे और लहसुन, हरी मिर्च, प्याज काफ़ी चॉप कर लिए थे बारीक। इनको डाल के अच्छी तरह से भूनेंगे दो से तीन मिनट के लिए। देखिए प्याज अच्छी तरह से भून चुके हैं, इसका कलर चेंज हो गया। अब इसके बाद इसमें हम डाल देंगे कुछ मसाले। तो आधा चम्मच हल्दी डालेंगे और आधा चम्मच से थोड़ा सा कम लाल मिर्च डाले हैं। उसके बाद एक चम्मच हमने धनिया पाउडर डाली, आधा चम्मच गरम मसाला डाले हैं और इन मसालों को अच्छी तरह से भूनेंगे एक मिनट के लिए, क्योंकि मसाले सूखे हैं तो जल्दी भून जाएगी, नहीं तो जलने लगेगी। तो मसाले भून चुके हैं, अब उसमें हमने दो छोटे छोटे टमाटर को काफ़ी बारीक चॉप कर लिए थे, उनको डाल देंगे। और पहले हम इसमें आधा चम्मच बेसन डाले हैं मसालों में, इससे इसका जो टेस्ट होता है ना बहुत अच्छा लगता है। तो आप ज़्यादा नहीं, बस आधा चम्मच बेसन डाल के इन मसालों में भूनिए, उससे इसका जो टेस्ट होता है बहुत अच्छा लगता है। उसके बाद जो टमाटर को काफ़ी बारीक चॉप करके रखे तो उनको डाल के भून लेंगे। तो देखिए टमाटर भी अच्छी तरह से भूनेंगे, मसाले भून चुके हैं। और जो हम मेथी के पत्ते काट के रखे थे उनको भी थोड़ी सी इसमें डाल देंगे। तो जो ग्रेवी के साथ हमें इसकी खुशबू आएगी बहुत अच्छी होती है। बहुत से लोग मेथी के पत्ते को कढ़ी में भी डाल के बनाते हैं, उससे इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। तो देखिए मसाले अच्छी तरह से भून चुके हैं, इसमें दो चम्मच पानी डाल के अच्छी तरह से मिलाएँगे ताकि मसाले जले ना और अच्छी तरह से भून जाए। तो देखिए यहाँ पर मसाले अच्छी तरह से भून चुके हैं, बिल्कुल तेल अलग हो चुकी है, मसाले अलग हो चुके हैं। अब यानी मसाले बिल्कुल तैयार हैं। अब यहाँ पर आप अपनी पसंद से पानी डाल सकते हैं जितना आप ग्रेवी पसंद करते हैं, कम ज़्यादा। वैसे ऐसी सब्ज़ी में थोड़ी ग्रेवी अच्छी होती है क्योंकि आप रोटी चावल के साथ खाते हैं। तो इसमें हम दो कप पानी डाल देंगे और उसे पकाना भी तो है, तो दो कप पानी डाल के तैयार कर लिए। उसके बाद यहाँ लास्ट में नमक डाले हैं, पहले नमक नहीं डाले थे तो अब नमक डालेंगे और इन्हें ढक देंगे दो से तीन मिनट के लिए ताकि जो पानी है अच्छी तरह से बॉयल हो जाए। तो देखिए पानी मसाले सब कुछ एक साथ उबल चुके हैं। अब यहाँ पर हम थोड़ी सी धनिया के पत्ते डालेंगे और जो पकौड़े बना के रखे थे उनको इसमें डाल देंगे। पकौड़े वैसे बहुत सॉफ्ट हैं, लेकिन ग्रेवी के साथ भी हम इसे पकाएंगे ताकि ग्रेवी इसके अंदर जाके ये भी थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए। तो देखिए यहाँ पर सारे पकौड़े डाल दिए हैं, उसके बाद इन्हें ढक देंगे। तीन से चार मिनट के लिए इन्हें पकाएंगे, गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे।
तो देखिए इसे पकते हुए चार पाँच मिनट हो गए थे। गैस का फ्लेम बिल्कुल मीडियम किए थे और पकौड़े बिल्कुल सॉफ्ट हो गए। ऊपर से हम थोड़ी सी मटर के दाने डाल देंगे। ये ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है तो आप डालिए, लेकिन मटर डालने से इसका तो थोड़ा सा अच्छा लगता है। अब मटर डालने के बाद इन्हें एक मिनट और पकाएँगे, उसके बाद ज़्यादा नहीं पकाएँगे क्योंकि सब्ज़ियाँ बिल्कुल तैयार हैं। तो देखिए एक मिनट हो गए हैं, मटर भी पक गए हैं। अब ग्रेवी थोड़ी गाढ़ी हो गई है। जब सब्ज़ियाँ ठंडी होगी तो और भी थोड़ी सी गाढ़ी हो जाएगी। देखने में इतनी बढ़िया नहीं लग रही है, लेकिन खाने में बहुत टेस्टी था। बहुत ज़्यादा तेल मसालों के साथ हम नहीं बनाए हैं, सिंपल तरीके से बनाए हैं क्योंकि आजकल हर किसी को तेल मसाला नुकसान करता है, हर कोई लाइट खाना पसंद करता है। इसे हम भी लाइट ही ज़्यादा पसंद करते हैं, ज़्यादा तेल मसाला वाला नहीं पसंद करते हैं। तो गैस का फ्लेम बंद कर दिए थे। उसके बाद देखिए सब्ज़ियाँ अच्छी तरह से ठंडी हो गई हैं। ग्रेवी देखिए कितना था, कितना कम हो गया है, गाढ़ी हो गई है ग्रेवी बहुत। और आपको पकौड़े कट के दिखा देते हैं। देखिए कितनी सॉफ्ट पकौड़े बनी हैं इसकी, बिल्कुल बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हुई है। तो आप इसको चावल के साथ खाइए, रोटी के साथ खाइए, परोठियों के साथ खाइए, बहुत टेस्टी लगती है। हमने यहाँ पे सर्व कर दी है। और अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और आप एक बार ज़रूर बना कर ट्राई करिएगा।